आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ bihari chicken curry की रेसिपी। chicken curry तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन जो bihari chicken curry होता है उसका कोई जवाब ही नहीं होता है। सारे chicken curry से थोड़ा सा इसका टेस्ट डिफरेंट होता है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। तो चिकन को अच्छे से धो के साफ़ कर लीजिएगा। उसके बाद इसमें जाएगा आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। साथ ही में डाल देंगे दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। इन सारी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मिक्स कर लिया है, इसको ढक के 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक आगे की तैयारी करते हैं। तो गैस पे रख दिया है तेल गरम होने के लिए। बिहारी चिकन सरसों के तेल में ही बनता है। अगर आप सरसों का तेल नहीं खाते हैं तो जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं उसको ले लीजिएगा। और तेल गरम हो गया है तो इसमें साबुत मसाले डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच जीरा और बड़ी इलायची, छोटी इलायची, एक लाल मिर्च और दो तेज पत्ता डाल दिया है। साथ ही में दो लहसुन डाल दिया है। और उसके बाद इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पे हमने एक किलो चिकन लिया है। तो bihari चिकन में जितना चिकन या जितना भी मटन होता है उसका आधा प्याज जाता है। तो यहाँ पे 500 ग्राम के करीबन प्याज लिया है और अच्छे से प्याज आप देख सकते हैं भुन गया है। तो इसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी आधे मिनट के लिए भून लेना है। तो यहाँ पे अदरक लहसुन भी भून गया है। तो गैस का फ्लेम लो रखेंगे और एक चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही में डालेंगे एक चम्मच देगी मिर्च या कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे ताकि मसाला जले नहीं। और मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर, साथ ही में डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ताकि जल्दी से टमाटर सॉफ्ट हो जाए। तो नमक हमने पहले भी थोड़ा सा मैरिनेट में डाला है तो उस हिसाब से नमक डालिएगा। और मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए मसालों को पका लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच से सात मिनट के लिए मसालों को पका लिया है। अब इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन, मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए मसालों के साथ चिकन को भी भूनना है। आप जितने अच्छे से भूनेंगे चिकन आपका उतना ही अच्छा बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल हमने पंद्रह से सत्रह मिनट के लिए चिकन को भूना है मसालों को। और उसके बाद इसमें डाल देंगे एक चम्मच चिकन मसाला, आधा छोटा चम्मच कस्तूरी मेथी, साथ ही में डाल देंगे दो चम्मच फ्रेश दही लिया है और अच्छे से फेंट लीजिएगा, इसको भी डाल देंगे। और लो फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए दही को भी पका लेना है मसालों के साथ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से पक चुका है दही भी। और उसके बाद इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी यहाँ पे अच्छे से डालिएगा क्योंकि चिकन अभी कच्चा है, मिक्स कर देंगे। उसके बाद दो से तीन हरी मिर्च कट करके डाल देंगे, साथ ही में थोड़ा सा धनिया की पत्ती और ढक के इसको मीडियम फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देना है। बीच में एक आध बार चेक कर लीजिएगा। और बीस मिनट हो गए पकते हुए तो पहले चिकन को चेक कर लेना है। तो आप देख सकते हैं चिकन अच्छे से हड्डी छोड़ चुका है, मतलब चिकन अच्छे से पक चुका है। तो इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही में डालेंगे एक चम्मच desi घी। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, एक बार ज़रूर इस रेसिपी को इस तरह से ट्राई कीजिएगा। गैस को बंद कर देंगे और इसको ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। और पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं हमारा गर्मा गर्म bihari chicken curry एकदम तैयार है। तो इस रेसिपी को एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको खा के मज़ा आ जाएगा। आशा करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही फैमिली फ्रेंड्स।